यस, हाय बेटा, this side CA CS Harish Mathariya और आज मैं आप लोगों के लिए ट्वेल्थ स्टैंडर्ड maharashtra board बारहवीं बुक कीपिंग एंड अकाउंटेंसी सा NPO topic which is one of the typical, क्या बोल रहा हूं मेरे बच्चे मैं, टिपिकल टॉपिक है, डिफिकल्ट नहीं है। बच्चों को ऐसा लगता है कि NPO, बच्चों को ऐसा लगता है कि NPO, स्क्रीन पे दिख रहा हो बेटा आपको, Not for Profit Organisation और Not for Profit कंसर्न और प्यार से NPO टॉपिक कहते हैं बेटा। बच्चों को ऐसा लगता है काफी डिफिकल्ट है, लेकिन अगर आप इसे लॉजिकली बगैर लर्न किए, एकदम लॉजिकली अगर आप हर चीज सोच के अगर आप करोगे ना, तो मेरे बच्चे टॉपिक बस 20 मिनट का टॉपिक है। और हाँ बिल्कुल सही सुना, 20 मिनट में आपको मैं पूरा NPO का कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन करने वाला हूं मेरे बच्चे। यस और no. So twelfth standard book keeping and accountancy Maharashtra board new syllabus बड़ा न्यू सिलेबस 2020, 2020 बेटा, ये आपका ही बुक है, टेक्स्ट बुक है <coughs> maharashtra board का, प्लीज ध्यान देना बेटा। कौन कौन से टॉपिक आ गए इसमें, एक नया टॉपिक भी आ गया मेरे बच्चे, computer, computers in accounting, computers in accounting. रुको आपको दिखा देता हूं, आपको दिख रहा होगा बेटा स्क्रीन पे। ओहो हाँ दिख रहा है बेटा सभी को, कंप्यूटर इन अकाउंटिंग। बिल्कुल चिंता मत करना, ये पूरा का पूरा टॉपिक आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर में मिल जाएगा बेटा, पूरा टॉपिक एक्सप्लेन करने वाला हूं। अभी काफी बच्चों की रिक्वेस्ट आई थी कि सर NPO जो टॉपिक है, accounts for not for profit concern, तो इसके ऊपर एक वीडियो बना रहा हूं, प्लीज अच्छे से ध्यान देना और इस वीडियो का मजा लेना बेटा। और डेफिनेटली आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में बताना, या फिर आप मुझे इस नंबर पर व्हाट्सएप भी करके बता सकते हो, nine eight two two zero nine three two two zero, है ना। बट अभी नहीं, अगर वीडियो अच्छा लगे तो डेफिनेटली कमेंट करना मेरे बच्चे। सो, मैं स्टार्ट कर रहा हूं NPO, not for profit concern. पहला एक आपसे एक छोटा सा सवाल है मेरे बच्चे कि NPO प्रॉफिट कमाता है कि नहीं कमाता है। क्या पूछा मैंने, NPO प्रॉफिट कमाता है कि नहीं कमाता है। काफी सारे बच्चों का जवाब रहेगा नहीं सर NPO प्रॉफिट नहीं कमाता। तो मैं एक चीज बता दूं, NPO सॉरी सॉरी NPO को भी प्रॉफिट होता है, लेकिन सर फिर उसको NPO क्यों बोलते हैं? रीजन बिकॉज उसका इंटेंशन नहीं होता है प्रॉफिट कमाने का, no intention to earn a profit. उसका प्रॉफिट अर्न करना ऑब्जेक्टिव नहीं है, उसका प्रॉफिट अर्न करना ऑब्जेक्टिव नहीं है। No objective, no objective, not objective to earn a profit, but उसे प्रॉफिट हो जाता है। हे कम ऑन, सेंटेंस में गहराई है। NPO को भी प्रॉफिट होता है, इस प्रॉफिट को प्यार से आप लोग सरप्लस कहते हो मेरे बच्चे। जो बच्चे ने NPO पढ़ा होगा इसके पहले, NPO को भी प्रॉफिट या सरप्लस हो जाता है, लेकिन उसका प्रॉफिट अर्न करना कभी भी ऑब्जेक्टिव नहीं था।
प्रॉफिट अर्न करना उसका कभी भी ऑब्जेक्टिव नहीं था। वो तो अलग बात है कि रिसीट ज्यादा है, एक्सपेंसेस कम है, इनकम ज्यादा हो रही है, एक्सपेंसेस कम है, तो उस चक्कर में बैलेंसिंग फिगर प्लस में आके सरप्लस, जिसको आप लोग प्यार से प्रॉफिट बोलते हो, हो जाता है। लेकिन हमारा कभी ऑब्जेक्टिव नहीं होता। सर NPO के कुछ एग्जांपल्स, यस बहुत सारे एग्जांपल है, मंदिर, मस्जिद, चर्च है ना, काफी सारे अस्पताल है बेटा, हॉस्पिटल्स है, Not for Profit Organisation, समाज सेवा के लिए है, दगड़ू सेठ मंदिर NPO का एग्जांपल है, काफी सारी मस्जिद NPO का एग्जांपल है, काफी सारे चर्च NPO का एग्जांपल है, universities, Pune university NPO, not for profit organisation है मेरे बच्चे, यस और नो। सो काफी सारी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिनका प्रॉफिट अर्न करना कभी भी ऑब्जेक्टिव नहीं था, बट उन्हें प्रॉफिट हो जाता है, यस और नो, क्लियर है? चलो थोड़ा सा आगे बढ़ रहा हूं बेटा। अब जो कि NPO की बात चल रही है, प्लीज ध्यान देना आप सभी ने, प्लीज ध्यान देना बेटा। NPO बेसिकली करता क्या है, प्लीज ध्यान देना बेटा। NPO का जो मेन सोर्स ऑफ इनकम है, NPO का जो मेन सोर्स ऑफ इनकम है वो है मेन सोर्स ऑफ रिसीट और इनकम, वो है मेरे बच्चे सब्सक्रिप्शन। सब्सक्रिप्शन NPO के एग्जांपल आपको मैंने बताया, मंदिर, मस्जिद, चर्च, यूनिवर्सिटीज, कुछ हॉस्पिटल्स है बेटा। सब्सक्रिप्शन आता है सर, किन से आता है? इनके मेंबर्स से। सर इनको डोनेशंस भी आते हैं, हाँ मेरे बच्चे इनको डोनेशंस भी आते हैं, इनको फीस आती है, या काफी सारे NPO ना नफा ना तोटा, म्हणजे नो प्रॉफिट नो लॉस पे कुछ सामान सेल करते हैं, है ना, sale on no profit, no profit no loss, no loss basis, वहां से भी इनको पैसा आता है। गवर्नमेंट से ग्रांट्स आती है, सब्सिडी आती है, यस और नो। काफी सारे इनके सोर्स ऑफ इनकम है जहां से इनको पैसा आता है। ये इनकी सारी रिसीट है मेरे बच्चे, ये इनकी सारी रिसीट है। और इनके कुछ एक्सपेंसेस भी होते हैं। मान लो अगर कोई स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटी है तो उसे मेंटेन करना है, सैलरी देना है सभी का, मेंटेनेंस एक्सपेंसेस है, ऐसे इनके काफी सारे खर्चे भी है। जिस ऑब्जेक्टिव के लिए ये फॉर्म हुए हैं उस ऑब्जेक्टिव के लिए भी खर्चा करना है, यस और नो। तो ये मान लो इनकी अगर रिसीट ज्यादा है, है ना, इनकी इनकम ज्यादा है और इनके एक्सपेंसेस कम है, प्लीज ध्यान देना बेटा, अभी अभी सिर्फ इतना समझ लो कि इनकी इनकम ज्यादा है और इनके एक्सपेंसेस कम है, तो जो डिफरेंस आता है उस डिफरेंस को हम लोग प्यार से सरप्लस बोलते हैं। हाँ, प्रॉफिट नहीं बोलेंगे, कहने का ही फर्क है, उसे हम लोग क्या बोलेंगे, प्रॉफिट की जगह सरप्लस। प्रॉफिट बोला तो थोड़ा कमर्शियल लगता है ना, बट ये तो नॉन कमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन है, यस और नो। सर हमें तो ये बता दो NPO की अकाउंटिंग भी वैसी होती है कि जैसे नॉर्मल अकाउंटिंग होती है? थोड़ा सा अंतर है बेटा, डेबिट क्रेडिट के रूल्स सेम रहेंगे, डेबिट क्रेडिट के जो आपके रूल्स थे ये रूल्स में कोई बदलाव नहीं है, rules as it is apply होने वाले, rules as it is apply होने वाले। सर फिर फर्क कहां है? फर्क बेटा framework of the financial statement. फर्क कहां है? फर्क कहां है बेटा? Framework of, framework of financial statement, final account में फर्क है। अच्छा मतलब सर NPO ये trading account, profit and loss account, balance sheet नहीं बनाता है, NPO ट्रेडिंग पीएनएल नहीं बनाता है, NPO बैलेंस शीट बनाता है। इसे आप लोग प्यार से स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स भी बोल सकते हो। मतलब सर NPO ट्रेडिंग पीएनएल बनाते ही नहीं है, वाह कितना आसान हो गया, ट्रेडिंग पीएनएल बनाने का काम नहीं तो सारी झंझट से बच गए। नहीं बेटा, ट्रेडिंग पीएनएल नहीं बनाएगा, लेकिन इसकी जगह पे वो क्या बनाता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, सुनना जरा। अब देखो आप सभी लोग भी जानते हो कि NPO, NPO के पास भरपूर पैसा आ रहा है, है ना। तिरुपति संस्थान है, काफी सारे संस्थान है, पुणे का अपना दगड़ू सेठ हलवाई है बेटा, यस और नो। पैसा तो बहुत आ रहा है और इनके कुछ खर्चे भी हो रहे हैं, लेकिन उसके बाद जो बच जाता है उसको हम लोग प्यार से सरप्लस बोलते हैं। तो अब ये, और ये NPO को टैक्स में बेनिफिट मिलता है, इनको टैक्स देने की जरूरत नहीं है। तो ये चीज कुछ लोगों के समझ में जब आई तो कुछ लोगों ने फ्रॉड के इंटेंशन से NPO क्रिएट करना शुरू कर दिया। चला आपण पण आपलं काहीतरी NPO सुरू करून टाकू, है कि नहीं, हम भी कुछ मंदिर बना लेंगे, उसके जरिए हमारी इनकम हो रही है, खर्चे कम हो रहे, तो बचा हुआ बैलेंसिंग फिगर सरप्लस हो जाएगा और इसके ऊपर तो टैक्स भी नहीं है। इसीलिए क्या हुआ, इसीलिए क्या हुआ, इस झंझट से बचने के लिए NPO को अकाउंटिंग करना कंपलसरी है, लेकिन उतनी डिटेल्ड अकाउंटिंग करने की जरूरत नहीं, लेकिन अकाउंटिंग करना तो पड़ेगा भैया। NPO को ऑडिट करना भी कंपलसरी है। कौन करेगा ऑडिट? चार्टर्ड अकाउंटेंट, सीए, लेकिन करना तो पड़ेगा। क्यों? ताकि ये समझ में आए जिस पर्पस के लिए NPO फॉर्म हुआ है, जो उद्देश्य के लिए NPO फॉर्म हुआ है, उसी उद्देश्य के लिए आपका पैसा लग रहा है कि नहीं लग रहा है। NPO में जितना पैसा आ रहा है हर एक की अकाउंटिंग हो रही कि नहीं हो रही है, जहां जहां खर्चा हो रहा है हर एक का अकाउंटिंग हो रहा है कि नहीं हो रहा है, बचा हुआ सरप्लस प्रॉपर दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है। तो क्या हुआ, टैक्स में एग्जम्पशन है, लेकिन ऑडिट तो करना पड़ेगा, हिसाब किताब तो लिखना पड़ेगा, यस और नो। और वो हिसाब किताब कौन चेक करेगा? अकाउंटिंग जो भी हो गई उसको चेक करने की प्रोसेस को कहते हैं ऑडिट। बुक्स ऑफ Accounts को चेक करने की प्रोसेस को कहते हैं ऑडिट। बुक्स ऑफ अकाउंट को चेक करने की प्रोसेस को कहते हैं ऑडिट। ऑडिट कौन करेगा? Chartered accountant. सर आप सीए हो क्या? हाँ। सर आप ऑडिट करते हो क्या? हाँ। यस और नो। सो अब आपको थोड़ा बहुत आइडिया आ गया हो गया कि NPO को भी प्रॉफिट होता है, उसे आप लोग सरप्लस कहते हो, लेकिन उसका प्रॉफिट अर्न करने का कभी भी इंटेंशन नहीं रहता, ऑब्जेक्टिव नहीं रहता। सर फिर NPO को अकाउंटिंग करना है, आपने बोला डिटेल्ड अकाउंटिंग नहीं करना है, लेकिन क्या करना है? NPO को बुक्स ऑफ Accounts मेंटेन करना है। NPO अपने फाइनल अकाउंट में क्या-क्या बनाएगा, आप अच्छे से ध्यान देना। NPO अपने फाइनल अकाउंट में क्या-क्या प्रिपेयर करने वाला है, NPO अपने फाइनल अकाउंट में क्या-क्या बनाता है बेटा, प्लीज ध्यान देना। NPO प्रिपेयर करेगा रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट, ओहो, NPO प्रिपेयर करेगा income and expenditure account, profit and loss नहीं, बड़ा कमर्शियल लगता है, प्रॉफिट अर्न करना ऑब्जेक्टिव है ही नहीं, तो क्यों बनाऊं मैं profit and loss account. Income and expenditure account, और बैलेंस शीट, प्यार से स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स और बैलेंस शीट, प्यार से स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स। ये बात आपको समझ में आई मेरे बच्चे, यस और नो? इतनी चीजें आपको समझ में आई होगी। चलो ये तो चीज पक्की हो गई कि NPO फाइनल अकाउंट में ये तीन चीजें, ये तीन स्टेटमेंट बना रहा है। ओहो ओहो हो, चलो ठीक है, प्यार से स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स बोल देंगे इसको, स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स। आगे बताऊंगा क्या करना है। अब NPO में जो सबसे बड़ी दिक्कत आती है ना बच्चों को, वो यहाँ पे आती है, रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट में और इनकम और एक्सपेंडिचर अकाउंट में। बस ये दो चीजें समझ लो। Receipt and payment account is like our, like our cash book, cash book, और मैं प्यार से बोल दूंगा cash account, cash and bank account, cash and bank account. And income expenditure is like our profit and loss account. Receipt payment, किती पैसा आला किती गेला, like our cash book. And income expenditure account is like our profit and loss account. Yes और नो? बस ये दो चीजें समझ लो। बैलेंस शीट तो दूध पीते बच्चे का काम है, कोई भी बना लेगा। लायबिलिटी साइड में लायबिलिटी लिखना है, एसेट साइड में एसेट है, लेकिन मेन जो बच्चों को दिक्कत आती है वो इनकम एक्सपेंडिचर और रिसीट पेमेंट। अब यहां से आगे जो 15 मिनट का डिस्कशन है ना, आपकी सारे, आपकी सबकी आंखें खुल जाएगी। रिसीट पेमेंट और इनकम एक्सपेंडिचर का वो हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। बस 1000% कंसंट्रेशन के साथ बस घुस जाना इसमें, ये चीज समझ लेना मेरे बच्चे। अब मैं लिख रहा हूं, लिखो, सबसे पहले तो लिख लो रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट। बस ये दो चीजों का डिस्कशन मैं कर रहा हूं। कौन सी दो चीजें? रिसीट पेमेंट और इनकम एक्सपेंडिचर। रिसीट पेमेंट और income expenditure, 1 2, that's it, game over. Balance sheet बहुत आसान है बेटा, बैलेंस शीट का मुझे लगता है आपको जरूरत रहेगी, बट फिर भी अगर आप कमेंट में लिखोगे कि सर मैं पूरा टॉपिक डिटेल में बताऊं, मैं डेफिनेटली आपको बता दूंगा बेटा। सो रिसीट पेमेंट की मैं बात कर रहा हूं, अच्छे से ध्यान देना। सबसे पहले receipt and payment account, receipt and payment account, ओहो हो, रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट। चलो आगे बढ़ते बेटा, प्लीज ध्यान देना बच्चे। हम लोग 12th स्टैंडर्ड का Not for Profit Organisation पढ़ रहे हैं, जिसमें हमने NPO का सबसे पहले मीनिंग देखा, NPO में कहां कहां से पैसा आता है, कहां कहां पैसा जाता है वो देखा। अब NPO का फाइनल अकाउंट में जो सबसे पहला स्टेटमेंट बनता है जिसका नाम है receipt and payment account. NPO के फाइनल अकाउंट में रिसीट पेमेंट, इनकम एक्सपेंडिचर और बैलेंस शीट बनती है। उसमें सबसे पहला रिसीट पेमेंट मैं आपको बता रहा हूं, आपका प्लीज जीपीएस लोकेशन ऑन करके रखना, आपको पता होना चाहिए आप इस दुनिया में, इस पृथ्वी पे ट्वेल्थ कॉमर्स में NPO, NPO में रिसीट पेमेंट अभी पढ़ रहे हो, क्या बोलते हो, यस और नो? चलो आगे। सो प्लीज ध्यान रखना बेटा। सो रिसीट पेमेंट अकाउंट क्या चीज है, सुनना सुनना। रिसीट पेमेंट अकाउंट क्या चीज है, is like our cash book, cash bank account, like our cash book, अकाउंट बोलते ही आपके दिमाग में आ गया सर टी शेप फॉर्मेट है, left side right side left side. Cash book में क्या थी? रिसीट साइड। पैसा आया तो इधर लिख देंगे, पैसा गया तो राइट में लिख देंगे, यस और नो, दैट्स इट, गेम ओवर। प्लीज ध्यान देना मेरे बच्चे, रिसीट पेमेंट का डिटेल डिस्कशन बता रहा हूं, डिटेल डिस्कशन बता रहा हूं बेटा। सो, जब कभी भी आप रिसीट पेमेंट अकाउंट बनाओगे, NPO को बहुत जरूरी है, NPO को ज्यादा डिटेल अकाउंटिंग नहीं करना है बेटा, उसे रिसीट पेमेंट अकाउंट और इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट हमेशा मेंटेन करना है। अब पैसा जब कभी भी आएगा NPO के पास, प्लीज ध्यान देना, देखो मैं क्या लिख रहा हूं, any receipt related to any period. Sir आपने इतने जोर से क्यों बोला? बेटा रिसीट पेमेंट अकाउंट हम लोग जो बनाते हैं वो कैश बेसिस पे बनाएंगे, कैश बेसिस पे बनाएंगे। मींस यहाँ पे NPO के रिसीट पेमेंट अकाउंट में receipt any related to any period, अगर इस पीरियड में मिला है any receipt during the current period, during the current period, during the current period which may be related to, फिर वो रिलेटेड टू एनी पीरियड रहो, वो यहाँ पे NPO के रिसीट साइड में आ जाएगी, वो NPO के रिसीट साइड में आ जाएगी। सर समझे नहीं, फिर भले पिछले साल का मिलना कुछ बाकी था, पिछले साल का सब्सक्रिप्शन आना बाकी था, वो इस पीरियड में मिला तो भी वो इस पीरियड के रिसीट पेमेंट में आ जाएगा। अगले साल जो सब्सक्रिप्शन आने वाला था वो एडवांस में कुछ लोग आउट ऑफ इंडिया जाने वाले थे, उन्होंने बोला अगले साल का जो पेमेंट है हम लोग इसी साल सब्सक्रिप्शन दे देते, तो भी वो इस साल के रिसीट पेमेंट में आ जाएगा। और जो इस साल का इनकम आने वाला था वो इस साल आ गया, तो भी वो इस साल के रिसीट में आ जाएगा। NPO को अगर रिसीट होती है which may be related to any period, any period, अगर इस पीरियड में मिला तो इस पीरियड के रिसीट पेमेंट में आ जाएगी मेरे बच्चे। मतलब रिसीट पेमेंट को कोई मतलब नहीं है फिर वो कौन से पीरियड का रिसीट है। पीएनएल अकाउंट बचपन में देखा ना, पीएनएल अकाउंट इलेवन ट्वेल्थ में आपने देखा होगा, profit and loss account. Profit and loss account कहता है इस पीरियड में इसी पीरियड का खर्चा, इस पीरियड में इसी पीरियड की इनकम। लेकिन रिसीट पेमेंट का ऐसा नहीं है। रिसीट पेमेंट बोलता है चल भग, चल घर जा। इस पीरियड में रिसीट हुई है which may be related to past, which may be related to future, फिर which may be related to current period. अगर करंट पीरियड में मिला ना, अगर रिसीव हुआ, हे कम ऑन, रिसीव हुआ करंट पीरियड में, फिर वो रिलेटेड टू एनी पीरियड रहो, कोई फर्क नहीं पड़ता, रिसीट पेमेंट में आ जाएगा। ये जो बता रहा हूं सेंटेंस बहुत काम का है मेरे बच्चे। और उसके बाद, उसके बाद any payment during the, during the current period then which may be related to, which may be related to any period. Current period में पेमेंट हुआ, फिर वो किसी भी पीरियड से रिलेटेड रहो। पेमेंट कब हुआ? During the current period. Receipt कब हुई? ड्यूरिंग द करंट पीरियड। फिर वो रिलेटेड टू एनी पीरियड रहो, भूतकाल, भविष्यकाल, वर्तमान काल, भूतकाल, भविष्यकाल, वर्तमान काल रहो, किसी से भी रिलेटेड रहो, पेमेंट एनी पेमेंट। मान लो हमने अगले एक साल का भाड़ा, अगले से एक साल का रेंट अभी पे कर दिया NPO ने, तो भी वो अभी के पेमेंट में आ जाएगी। लेकिन प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ऐसा नहीं होता था। करंट पीरियड में करंट पीरियड का ही रेंट, फिर वो पे करो चाहे ना करो, करंट पीरियड का ही रेंट करंट पीरियड में आता था। लेकिन रिसीट पेमेंट वैसा नहीं है। रिसीट पेमेंट बोलता भैया तू कोई भी पीरियड का है मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, इस पीरियड में गया ना फिर वो रिलेटेड टू एनी पीरियड रहो, भले पिछले साल का भाड़ा हमने इस पीरियड में दिया हो, वो इस पीरियड के रिसीट पेमेंट में आएगा। फ्यूचर का भाड़ा हमने अभी दिया हो, इस पीरियड के पेमेंट में आएगा। सो रिसीट पेमेंट को पीरियड से कोई लेन देन नहीं है। कोई भी पीरियड की रिसीट रहो, कोई भी पेमेंट के पेड का, कोई भी पीरियड का पेमेंट रहो, कोई भी पीरियड का इनकम रहो, कोई भी पीरियड का एक्सपेंसेस रहो, इस पीरियड में अगर वो इनकम मिला या इस पीरियड में अगर वो एक्सपेंसेस का पेमेंट किया तो वो इस पीरियड के रिसीट पेमेंट में आएगा। ये सेंटेंस पे ध्यान रखना। लेकिन इससे बिल्कुल अपोजिट है बेटा इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट। इससे बिल्कुल अपोजिट क्या है बेटा? इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट। देखो मैं आपको बताता हूँ, इससे बिल्कुल अपोजिट है इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट। इससे बिल्कुल अपोजिट है मेरे बच्चे, इससे बिल्कुल अपोजिट है इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट। मैं आपको बता रहा हूँ बेटा लिख करके, यहीं पे लिख करके बता रहा हूँ, प्लीज ध्यान देना। ये देखो दूसरा income, income and expenditure account, like PNL, like और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, जैसे नॉर्मल बनाते थे। डेबिट में एक्सपेंस, लेफ्ट साइड में एक्सपेंसेस, राइट साइड में इनकम। गौर से सुनना, receipt payment, receipt payment basis यानी कैश बेसिस पे था, लेकिन इनकम एक्सपेंडिचर का ऐसा नहीं है। इनकम एक्सपेंडिचर कहता है भैया इस पीरियड में इसी पीरियड के एक्सपेंसेस आएँगे, expenses, expenses related to, related to current, current period only. फिर भले ही उसका पेमेंट हुआ हो, फिर भले ही उसका पेमेंट हुआ हो, चाहे पेमेंट ना हुआ हो, यानी पेएबल हो, चाहे पेमेंट ना हुआ हो, not paid. So income expenditure account कहता है भैया इसी पीरियड में इसी पीरियड के खर्चे, फिर भले ही उस एक्सपेंसेस का पेमेंट हुआ हो चाहे ना हुआ हो। पिछले पीरियड का भाड़ा, पिछले पीरियड का रेंट अगर इस पीरियड में पे किया है तो क्या इस पीरियड के एक्सपेंस में आएगा क्या, इनकम एक्सपेंस में आएगा क्या? ना। क्यों? क्योंकि वो किस पीरियड से रिलेटेड है, किस पीरियड से रिलेटेड है? पिछले पीरियड से। इनकम एक्सपेंडिचर कहता है, इनकम एक्सपेंडिचर बड़ा स्वार्थी है। इनकम एक्सपेंडिचर कहता है इसी पीरियड की income related to current period only, ना पिछला ना अगला। लेकिन रिसीट पेमेंट क्या कहता है? कोई भी पीरियड का रिसीट पेमेंट रहो, इस पीरियड में पैसा आया फिर वो रिलेटेड टू एनी पीरियड रहो, इस पीरियड में आएगा। रिसीट पेमेंट कहता है इस पीरियड में पैसा गया फिर वो चाहे कोई भी पीरियड से रिलेटेड रहो। तो रिसीट पेमेंट पीरियड की बातें नहीं करता है, इनकम एक्सपेंडिचर पीरियड की बातें करता है। कौन से पीरियड का एक्सपेंस है, कौन से पीरियड की इनकम है, ऐसी बात कर रहा है। यस और नो। और इनकम साइड में कौन सी इनकम आएगी? Income, income related to, related to current period only, income related to current period only. फिर भले ही वो इनकम रिसीव हुई हो, रिसीव्ड और नॉट, करंट पीरियड में इनकम ड्यू हो गई ना तो करंट पीरियड के इनकम एक्सपेंडिचर में इनकम में आ जाएगी, फिर भले ही वो इनकम मिली हो चाहे ना मिली हो। अगर मिल गई होगी तो दूसरा इफेक्ट रिसीट में आ जाएगा, नहीं मिली होगी तो डेटर में दिखेगा बैलेंस शीट के एसेट साइड में। सो इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट बड़ा सीधा साधा है, कहता है भैया इस पीरियड का इनकम, इस पीरियड का एक्सपेंस, फिर वो इनकम मिला हो चाहे ना ही ना मिला हो, इस पीरियड का एक्सपेंस आएगा, फिर भले ही वो एक्सपेंस का पेमेंट किया हो चाहे ना किया हो। मतलब income expenditure accrual concept follow कर रहा है। ओ हो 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 हो, और ये कैश कॉन्सेप्ट फॉलो कर रहा है, ये अक्रूअल कॉन्सेप्ट फॉलो कर रहा है। क्या बोलते हो मेरे बच्चों? बस ये चार सेंटेंस है, कमॉन हे कमॉन, ये चार सेंटेंस है, एक दो तीन चार। जिसने चार सेंटेंस अच्छे से समझ लिए, बात में गहराई थी बेटा, एक बार फिर से इस वीडियो को देखना, डेफिनेटली आपको receipt payment income expenditure account समझ में आ जाएगा। बैलेंस शीट बहुत सिंपल है, लायबिलिटीज और असेट्स लिखना है, बैलेंस शीट में कोई अलग रूल नहीं है, बस यही आपको बताना था। इसके बारे में डिटेल वीडियो आपको जानना है डेफिनेटली मुझे कमेंट करके बताना। आपका अगर कोई दिक्कत है, ट्वेल्थ का कोई भी टॉपिक जो आपको टफ लगता है, डेफिनेटली आप कमेंट करके बता सकते हो बेटा। Thank you very much. This side C A C S Harish Mathariya. Stay home, stay safe, bye bye, love you all, take care मेरे बच्चे। और हाँ, आपके जो कोई भी जूनियर्स है, दोस्त या रिश्तेदार है, इलेवेंथ स्टैंडर्ड के मैं काफी सारे Lectures ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ एकदम सीक्वेंस में, न्यू सिलेबस, ये ट्वेल्थ का भी न्यू सिलेबस है, डेफिनेटली आप कमेंट कर सकते हो, मुझे बता सकते हो बेटा। Thank you, bye bye.